आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मैं हूं आपके साथ शीबा शेख। तो आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। आइए एक नजर डालते हैं हेडलाइंस की ओर। देश को मिली पहली अंडर वाटर मेट्रो, कोलकाता में PM मोदी ने किया सफर। तो घुटनों पर आ गया पाकिस्तान, चार साल में पहली बार दिल्ली में क्यों मनाने जा रहा नेशनल डे। बिहार में एलजेपी के भंवर में फंसी भाजपा। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। देश को मिली पहली अंडर वाटर मेट्रो, कोलकाता में PM मोदी ने किया सफर। देश को आज यानी बुधवार को पहली अंडर वाटर मेट्रो मिल गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोलकाता में इसका उद्घाटन किया है। इसके अलावा PM मोदी ने कई अन्य परियोजनाओं को भी शिलान्यास और उद्घाटन किया है। कुल मिलाकर PM मोदी बंगाल के एक हजार पाँच सौ चार सौ करोड़ रुपए की सौगात दी। इस दौरान उन्होंने बच्चों के साथ इसमें सफर भी किया। बता दें कि अंडर वाटर मेट्रो का निर्माण हुगली नदी के नीचे करवाया गया है। यहाँ अंडर वाटर मेट्रो रेल नदी और हावड़ा को कोलकाता शहर में जोड़ेगी। अंडर वाटर मेट्रो के उद्घाटन के अलावा PM मोदी की कवि सुभाष हेमंत मुखोपाध्याय मेट्रो खंड के तालातल माझेहाट मेट्रो खंड का भी उद्घाटन किया। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 6 मई मेट्रो स्टेशन को हरी झंडी दिखाई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोलकाता में राज्य भाजपा अध्यक्ष सुकांत मजुमदार और राज्य विधानसभा के विपक्ष नेता और भाजपा विधायक सुवेंदु अधिकारी के साथ भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो में यात्रा करते हुए मेट्रो के कर्मचारियों के साथ बातचीत की। बता दें कि हावड़ा मैदान के एक्सप्लेनेड के नीचे सुरंग की कुल लंबाई 4.8 किलोमीटर है। इसमें 1.2 किलोमीटर सुरंग हुगली नदी के 30 मीटर नीचे है, जो कि इसे कहीं भी बड़ी नदी के नीचे देश की सबसे पहली परिवहन सुरंग बनाई है। अंडर वाटर मेट्रो को हरी झंडी दिखाते ही भारत में नदी के नीचे पहली सुरंग यातायात के लिए खुल गई। ये सुरंग east west metro corridor project का एक हिस्सा है। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। तो घुटनों पर आ गया पाकिस्तान, चार साल में पहली बार दिल्ली में क्यों मनाने जा रहा नेशनल डे। क्या है लाहौर प्रस्ताव? पड़ोसी देश पाकिस्तान में शहबाज शरीफ ने दूसरी बार प्रधानमंत्री पद पर शपथ ली है। वह भारत के साथ रिश्तों को सुधारने की कोशिश में जुट गए हैं। अधिकारी संकट को त्रिमाम में कर रहे पाकिस्तान को इस वक्त पड़ोसी देश में मधुर संबंध बनाने की सबसे ज्यादा दरकार है और शायद इसीलिए चार साल में पहली बार पाकिस्तान नई दिल्ली में अपना नेशनल डे मनाने जा रहा है। बताया जा रहा है कि इस दिन नई दिल्ली स्थित पाकिस्तान उच्चायोग में कई कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। इसमें विदेशी, राजनयिक और भारतीय शामिल होते हैं। आमतौर पर किसी मंत्री या राज्य मंत्री को मुख्य अतिथि के रूप में कार्यक्रम में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया जाता है।
जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाए जाने के बाद पाकिस्तान ने अपना राजदूत वापस बुला लिया था। क्या है नेशनल डे? पाकिस्तान 23 मार्च को नेशनल डे राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाता है। 23 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग लाहौर के मुसलमानों के लिए अलग सुप्रभु के बनाने वाले का प्रस्ताव रखा गया था और लाहौर मीटिंग के पार्टी में उस संकल्प को अपनाया था। लाहौर संकल्प की वर्षगांठ को ही पाकिस्तान में राष्ट्रीय दिवस के तौर पर मनाया जाता है। पाकिस्तान में 23 मार्च इसलिए भी अहम है क्योंकि 23 मार्च 1956 को ही पाकिस्तान का संविधान भी लागू हुआ था, जिसके तहत पाकिस्तान इस्लामिक गणतंत्र मनाता था। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। बिहार में एलजेपी के भवन में फंसी भाजपा, सीट शेयरिंग फार्मूला नहीं हो पा रहा तय, जाने बात नहीं बन पा रही, क्या कर रहे चिराग? लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस और भाजपा अपने क्षेत्रीय क्षत्रपों के मन टटोल रही है ताकि पता चले कि चुनाव से पहले स्थानीय पार्टी किस सीट को लेकर कोई मनमुटाव जैसी स्थिति है और उससे निपटा जाए। हालांकि इस मामले में भाजपा अपने सभी सहयोगी को साधने और अभी तक सफल नहीं रही है। हालांकि इस दौरान कांग्रेस के हाथ से ममता, नीतीश और जयंत चौधरी निकल भी गए। नीतीश कुमार तो इंडिया गठबंधन के जगत थे। इस बीच बिहार में लोजपा आगामी चुनाव एनडीए के साथ लड़ेंगे या अलग, ये अभी तक तय नहीं हुआ। बिहार में इस बात की बड़ी चर्चा रही है, चिराग इतने खामोश क्यों है? आखिर वो 2 मार्च को PM मोदी की रैली में शामिल क्यों नहीं हुए? जानकारी के अनुसार आज के बेतिया में होने वाली रैली में शामिल नहीं होंगे। ऐसे में चिराग की इस खामोशी की वजह सीट शेयरिंग का फार्मूला ही है। अब आप हमारे चैनल को मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app download करें। आप इसे इंस्टा, हाई क्विक, ट्विटर, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। अब वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखते रहिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए हमारे साथ MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.